Hello students, welcome to my YouTube channel जिसका नाम है EduKativ और आज हम पढ़ने वाले हैं chapter one food where does it come from भोजन और ये कहाँ से आता है? मतलब इस चैप्टर में हम भोजन के बारे में पढ़ेंगे और ये हमें कहाँ कहाँ से प्राप्त होता है उसके बारे में पढ़ेंगे। बच्चों, इस चैप्टर में हम चैप्टर का सेकंड पार्ट पढ़ेंगे और इससे पिछली वीडियो में हम चैप्टर का फर्स्ट पार्ट कवर कर चुके हैं। तो चैप्टर को अच्छे से समझने के लिए चैप्टर के फर्स्ट पार्ट को ज़रूर देखिए और उसके लिए आपको क्या करना है, ऊपर जो आई बटन दिया है उसको क्लिक करना है, जिससे आप उस वीडियो को देख पाएंगे। तो चलिए चैप्टर को स्टार्ट करते हैं। तो बच्चों, हमने पिछली वीडियो में फूड क्या होता है, फूड वैरायटी और फूड के सोर्स के बारे में पढ़ा था। तो देखते हैं चैप्टर में आगे क्या दिया हुआ है। सबसे पहले दी हुई है यहाँ पर एक्टिविटी, जो है एक्टिविटी फाइव। इससे पहले हम फोर एक्टिविटीज़ फर्स्ट पार्ट में कर चुके हैं। तो देखते हैं एक्टिविटी में क्या दिया हुआ है। Take some dry seed of moong और चना। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, कुछ मूंग के या चना के बीज लेने हैं। जो घर में आपके मूंग और चना होता है वही लेना है आपको। Put a small quantity of seed in a container filled with water and leave this aside for a day. उसमें को क्या करना है बच्चों, चने और मूंग को आपको एक कंटेनर में डालना है जो कि पानी से भरा होगा और उसको एक दिन के लिए ढक के एक साइड में रख देना है। Next day drain the water completely and leave the seed in the vessel. और अगले दिन आपको क्या करना है, जो उस कंटेनर का पानी है उसको खाली करना है और सीड्स को वेसल में ही छोड़ देना है। Wrap them with a piece of wet cloth and set aside. और उन चने और मूंग को आपको क्या करना है, एक गीले कपड़े में बांध कर एक साइड पे लटका देना है। The following day do you observe any change in the seed. उसके बाद आपको देखना है कि नेक्स्ट डे आपको उसमें क्या चेंज दिखाई देता है। A small white structure may have grown out of the seeds. तो जब आप नेक्स्ट डे उन सीड्स को देखेंगे, बीजों को देखेंगे, तो हो सकता है उसमें आप कुछ छोटे छोटे वाइट कलर की संरचना दिखाई दे। देखिए यहाँ पर दिखाई भी दे रही हैं कि मूंग के ऊपर आपको वाइट वाइट कलर से कुछ धागे जैसे दिखाई दे रहे हैं। ये देखिए चने में भी दिखाई दे रहे हैं। If so the seed have sprouted. और अगर ऐसा है तो जो चने हैं या मूंग है वो क्या हो चुके हैं, अंकुरित हो चुके हैं। If not, wash the seed in water, drain the water and leave them aside for another day. और अगर ऐसा नहीं हुआ है तो आपको क्या करना है, उन बीजों को धोना है, उसका पानी निकालना है और फिर से एक कपड़े में लपेट कर एक दिन के लिए छोड़ देना है। Covered with a wet cloth.
गीले कपड़े से लपेट कर। The next day see if the seed have sprouted और अगले दिन आपको देखना है कि क्या वो बीज अंकुरित हो गए हैं। After washing this sprouted seed you can eat them और जो ये अंकुरित चने हैं, अंकुरित मूंग हैं, इनको धोने के बाद आप इनको खा भी सकते हैं। They can also be boiled और इनको उबाला भी जा सकता है, बॉयल करके भी खाया जा सकता है। Add some spices and get a tasty snack to eat और इनमें कुछ आप स्पाइसेस मसाले डालकर, चाट मसाला, नमक डालकर, नींबू डालकर इनको और भी टेस्टी बनाकर स्नैक के रूप में भी खा सकते हैं। और आपने कभी अपने घर में खाए भी होंगे। Do you know where honey comes from और how it is produce तो बच्चों, क्या आप जानते हैं कि जो हनी है, शहद जो होता है, वो कहाँ से आता है और ये कैसे बनता है? Have you seen a beehive where so many bees keep buzzing about तो क्या आपने मधुमक्खियों को देखा है जो भिनभिनाती रहती हैं? Bees collect nectar from flowers convert it into honey and store it in their hive तो जो बीज होती हैं, मधुमक्खियाँ होती हैं, वो नेक्टर कलेक्ट करती हैं। जो स्वीट जूस होता है फ्लावर्स में से उसको कलेक्ट करती हैं और उसको हनी में यानी कि शहद में कन्वर्ट कर देती हैं। और उसके बाद अपने हाइव में यानी कि छत्ते में स्टोर करके उसको रखती हैं। ये देखिए, ये दिखाया गया है यहाँ पर hive. Flowers and their nectar may be available only for a part of the year. तो जो फ्लावर्स हैं और उनका नेक्टर, जो स्वीट जूस होता है, वो साल के कुछ ही टाइम तक अवेलेबल होता है, यानी कि मिलता है। So bee store this nectar for their use all through the year. तो जो मधुमक्खियाँ होती हैं वो क्या करती हैं, इस नेक्टर को स्टोर कर लेती हैं पूरे साल यूज़ करने के लिए। When we find such a beehive we collect the food store by the bees as honey. और जो मधुमक्खियाँ स्टोर करके रखती है अपना जो फूड, उसी को हम शहद के रूप में इस्तेमाल करते हैं। अब देखिए हमारा नेक्स्ट टॉपिक क्या है, व्हाट डू एनिमल्स ईट. जो एनिमल्स होते हैं वो क्या खाते हैं। Do you have cattle or a pet that you take care of. तो क्या आपके पास कोई पशु है या कोई पालतू है जिसकी आप देखभाल करते हैं या घर में रखते हैं? अ डॉग, कैट, बफेलो और ए गोट। चाहे तो कोई डॉग हो सकता है, कैट, बफेलो या गोट हो सकती है। You will then surely be aware of the food the animal eat. और अगर आपके पास कोई ऐसा एनिमल होगा तो आप उसके बारे में जानकारी भी रखते होंगे कि किस तरह का भोजन वो खाते हैं।
What about other animals? और जो और जानवर हैं वो क्या खाते हैं? Have you ever observe what a squirrel, pigeon, lizard और a small insect may be eating as their food? तो बच्चों, क्या आपने कभी देखा है या महसूस किया है कि एक गिलहरी, कबूतर, छिपकली या जो छोटे इंसेक्ट होते हैं वो अपने भोजन में क्या खाते हैं? यहाँ देखिए एक गिलहरी को दिखाया गया है जो कि क्या खा रही है, नट्स खा रही है। क्या खा रही है बच्चों? ये नट्स खा रही है। तो क्या आपने कभी देखा है किसी पिजन को या किसी छिपकली को या गिलहरी को खाते हुए कभी खाना? अब यहाँ हमें फिर से एक एक्टिविटी दी हुई है। देखिए ये है activity 6। Several animals are listed in table 1.5. For some of them, the type of food they eat is also given. Fill in the blanks in the table. तो बच्चों यहाँ पर एक टेबल दी हुई है जिसमें क्या दिया हुआ है, कुछ एनिमल्स के नाम दिए हुए हैं और जो फूड वो खाते हैं उनके बारे में बताया गया है। तो सबसे पहले देखते हैं क्या दिया हुआ है। बफेलो, जो भैंस होती है वो क्या खाती है, उसका फूड देखिए क्या है यहाँ पर, grass, oil cake, hay, grains. उसके बाद है कैट, स्मॉल एनिमल्स, बर्ड और मिल्क। तो बच्चों इसी तरह से आपको ये पूरी की पूरी टेबल कंप्लीट करनी है कि कौन-कौन सा एनिमल क्या-क्या फूड आइटम खाता है और इस टेबल को कंप्लीट करके अपने टीचर को दिखाना भी है। अब हमें फिर से एक एक्टिविटी दी हुई है, देखते हैं इसमें क्या करना है। Have a look again at table 1.5 and group the animals entered here as follows. तो जो हमने अभी-अभी पिछले पेज पर जो टेबल बनाई है 1.5, जिसमें आ-, बहुत सारे एनिमल्स के नेम लिखे हुए हैं, उसको आप एक बार फिर से देखिए। Place animals which eat only plants और प्लांट प्रोडक्ट इन ग्रुप 1। तो जो एनिमल उस टेबल में से सिर्फ प्लांट खाते हैं और प्लांट प्रोडक्ट खाते हैं उनको रखना है आपको ग्रुप नंबर 1 में। These are called herbivorous, और उन्हें क्या कहते हैं बच्चों? हर्बीवोरस, यानी कि शाकाहारी। तो जो एनिमल सिर्फ प्लांट और प्लांट प्रोडक्ट खाते हैं वो कहलाते हैं हर्बीवोरस, यानी कि शाकाहारी। There are some animals which eat other animals. Place these in group 2. तो उस टेबल में से कुछ ऐसे एनिमल भी हैं जो कि क्या खाते हैं बच्चों, दूसरे एनिमल्स को ही खाते हैं। उनको आपको क्या करना है, ग्रुप 2 में रखना है। These animals are called carnivorous, और उन एनिमल्स को जो दूसरे एनिमल को खाते हैं उन्हें क्या कहा जाता है, कार्निवोरस। कार्निवोरस को क्या कहते हैं बच्चों, मांसाहारी।
Do you find some animals which eat both plants and animal? तो क्या आपको कुछ ऐसे एनिमल भी दिखाई देंगे जो कि प्लांट्स भी खाते हैं और एनिमल्स भी? ऐसे भी होते हैं बच्चों कुछ एनिमल जो प्लांट भी खाते हैं और एनिमल्स भी। Place them in group 3. तो उनको आपको क्या करना है, ग्रुप 3 में रखना है। These are called omnivorous. और उन्हें क्या कहते हैं बच्चों, जो प्लांट्स को भी खाते हैं और एनिमल्स को भी, उन्हें कहते हैं सर्वाहारी। क्या कहते हैं? सर्वाहारी। Prepare a table as in table 1.6 and enter these separately in the 3 columns as shown. तो उसी के अकॉर्डिंग आपको क्या करना है, इस टेबल में आपको फिल करना है। ये देखिए, जो हर्बीवोरस हैं उनके नाम आपको यहाँ लिखना है, जो कार्निवोरस हैं उनको यहाँ लिखना है, और जो ओमनीवोरस हैं उनको यहाँ लिखना है। आपको याद है ना, हर्बीवोरस यानी कि जो सिर्फ प्लांट्स और प्लांट प्रोडक्ट को खाते हैं, कार्निवोरस मतलब जो एनिमल दूसरे एनिमल्स को ही खाते हैं, और ओमनीवोरस जो प्लांट को भी खाते हैं और एनिमल्स को भी खाते हैं। तो इसके अकॉर्डिंग आपको ये लिस्ट फिल करनी है। इस टेबल को फिल कीजिए और अपने टीचर को दिखाइए। अब ये देखिए, ये कौन है फिर से, पहेली। और इसके दिमाग में फिर से कोई क्वेश्चन आ रहा है, देखते हैं क्या क्वेश्चन है। Paheli wants to know where you would place human beings while filling table 1.6। तो ये जानना चाहती है कि मनुष्य को हम कौन से ग्रुप में रखेंगे जब हम टेबल 1.6 को फिल कर रहे हैं। बच्चों आप तो जानते हैं कुछ मनुष्य ऐसे होते हैं जो सिर्फ प्लांट और प्लांट प्रोडक्ट को खाते हैं, कुछ ह्यूमन बींग्स ऐसे हैं जो कि एनिमल्स को भी खाते हैं, और कुछ ह्यूमन बींग्स ऐसे होते हैं जो प्लांट प्रोडक्ट भी खाते हैं और एनिमल्स के प्रोडक्ट भी खाते हैं। तो अब आप ही डिसाइड कीजिए कि किस ह्यूमन बीइंग को किस टेबल में रखा जाएगा। We know that there are many amongst us who do not get sufficient food. तो हम जानते हैं कि ऐसे बहुत से लोग हैं जिनको ठीक से खाना नहीं मिल पाता, पूरी मात्रा में, सफिशिएंट मात्रा में भोजन नहीं मिल पाता। We need to find ways by which more food can be produced in the country. तो हमें उसके लिए क्या करना चाहिए बच्चों, अपने देश में कुछ ऐसे तरीकों को खोजना चाहिए जिससे कि भोजन का ज़्यादा उत्पादन हो सके और सभी को अच्छे से भोजन मिल सके, कोई भी भूखा ना रहे। That will not be enough. और ये काफ़ी नहीं है। We will need to find ways to ensure that this food is made easily available to each one of us. और यही काफ़ी नहीं है बच्चों कि फूड को प्रोड्यूस किया जाए, इसके लिए हमें ये भी इंश्योर करना पड़ेगा कि हर किसी को, हर किसी मनुष्य को आसानी से भोजन प्राप्त भी हो जाए और इजीली प्राप्त हो सके।
तो बच्चों, ये था हमारा चैप्टर वन। लेकिन हमने चैप्टर तो पढ़ लिया, अब देखते हैं कि आपको ये चैप्टर कितना समझ में आ पाया है। तो उसके लिए हम क्या करते हैं, कुछ बुक एक्सरसाइज यहाँ सॉल्व करने की कोशिश करते हैं। तो देखते हैं फर्स्ट क्वेश्चन क्या है। Match column A with column B. यहाँ पर बच्चों दो कॉलम दिए हुए हैं, कॉलम ए और कॉलम बी। तो आपको इनको मैच करना है। देखते हैं कॉलम ए में क्या दिया है। मिल्क, कर्ड, पनीर, घी। तो इसको आपको किससे मैच करना है बच्चों? सारे के सारे क्या हैं ये? ये सभी क्या हैं बच्चों? Animal product. Are all animal product. तो ये सभी के सभी क्या हैं? एनिमल प्रोडक्ट हैं। अब देखिए नेक्स्ट क्या दिया है। स्पिनच, कॉलीफ्लावर, कैरेट, इनको किससे मैच करेंगे? देखिए ज़रा क्या है ये सारी की सारी वेजिटेबल। यहाँ है वेजिटेबल, यानी कि सभी क्या है ये सब्जियां हैं। उसके बाद देखिए क्या दिया है, लॉयंस एंड टाइगर्स। तो लायंस एंड टाइगर्स को किससे मैच करेंगे? ईट अदर एनिमल्स, क्योंकि ये क्या करते हैं, दूसरे एनिमल्स को खाते हैं। अब देखते हैं उसके बाद क्या दिया है, हर्बीवोरस। हर्बीवोरस यानी कि शाकाहारी। देखिए किससे मैच कर सकते हैं इसको, यहाँ देखिए eat plant and plant product. तो हर्बीवोरस कौन होते हैं? जो कि प्लांट और प्लांट प्रोडक्ट को खाते हैं, उन्हें कहते हैं हर्बीवोरस यानी कि शाकाहारी। अब देखते हैं हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, fill in the blanks with the given words. तो बच्चों यहाँ कुछ वर्ड्स दिए हुए हैं जिनको आपको ब्लैंक्स के अंदर फिल करना है। तो देखते हैं फर्स्ट सेंटेंस क्या दिया हुआ है, a tiger is a dash because it eats only meat. तो टाइगर जो होता है बच्चों ये सिर्फ मीट खाता है, तो इसलिए क्या कहलाएगा? कार्निवोर। क्या कहलाएगा? कार्निवोर। अब नेक्स्ट देखिए, deer eats only plant product and so is called. जो हिरन होता है वो सिर्फ प्लांट प्रोडक्ट को ही खाता है, पौधे या उसके प्रोडक्ट को ही खाता है, तो वह क्या कहलाता है बच्चों? हर्बीवोर। क्या कहलाएगा? हर्बीवोर। तो यहाँ लिखेंगे हर्बीवोर। अब नेक्स्ट देखते हैं C, parrot eats only dash product. जो तोता होता है वो कैसे प्रोडक्ट खाता है बच्चों? प्लांट प्रोडक्ट, यानी कि यहाँ लिखेंगे प्लांट, यानी कि जो प्लांट्स होते हैं उन्हीं के प्रोडक्ट वो खाता है, पौधे या उनके पार्ट्स को ही वो खाता है। नेक्स्ट देखिए, the dash that we drink which come from cows, buffaloes and goat is an animal product. तो जो हम पीते हैं और वो हमें गाय से, भैंस से और बकरी से मिलता है, और साथ ही साथ वो क्या है, एनिमल प्रोडक्ट भी है। तो क्या है बच्चों ऐसा? मिल्क। क्या है? मिल्क। तो यहाँ पर लिखेंगे मिल्क।
अब देखते हैं लास्ट में क्या दिया है। We get sugar from, तो हमें जो चीनी है वो कहाँ से मिलती है? चीनी कहाँ से प्राप्त करते हैं हम? शुगर केन से। कहाँ से? शुगर केन यानी कि गन्ने से। तो यहाँ क्या लिखेंगे हम? शुगर केन। तो बच्चों, आज की वीडियो में बस इतना ही। लेकिन अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिए। और अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को प्रेस ज़रूर कीजिए, जिससे कि मेरी आने वाली सभी वीडियोस आप तक पहुंच पाए और आप उनको देखकर पढ़ पाएँ। और लास्ट में बस यही कहूँगी, घर पर रहिए मगर पढ़ते ज़रूर रहिए। Thank you for watching my video.